Good morning. MODEL ACTIVITYTASK-3 2021 class 10 हिन्दी। क्वेश्चन नंबर वन, कोष्टक में से सही उत्तर चुनकर उसे गोल घेर दीजिए। क, एक चिड़िया चोंच में लिए जा रही है। दाना, पंख, तिनका, घास। तिनका सही। आइजक न्यूटन के एक मित्र का नाम था। Varahamihira, Ambroise Paré, Edmund Halley, Aryabhata. Edmund Halley सही। किसका ऋण किसी भी रूप में चुकाया नहीं जा सकता? रमण का, रंगैया का, मास्टर साहब का, चप्पलों का। मास्टर साहब का। रसूलन और बतूलन जब गाती है तब अमरुद्दीन को रुलाई आती है, खुशी मिलती है, दुख होता है, नींद आती है। उत्तर, खुशी मिलती है। मैं जानता था कि वह छोकरा इस खानदान का नाश करने आया है। यहाँ वह छोकरा है। भैरव पांडे, कुलदीप, ईसुर भगत, छबीला। उत्तर, कुलदीप। धीरे धीरे सामासिक पद में कौन समास है? कर्मधारय, द्विगु, अव्ययी भाव, द्वंद्व। उत्तर, अव्ययी भाव। दूसरा प्रश्न, निम्न प्रश्नों के उत्तर अनाधिक पंद्रह शब्दों में लिखिए। कहीं कोई सहायक न मिलने पर आत्मत्राण का कवि करुणामय से क्या चाहता है? कहीं उत्तर, कहीं कोई सहायक न मिलने पर आत्मत्राण का कवि चाहता है कि यदि विपत्ति में कवि को कोई सहायक न मिले तो भी उनका अपना बल और पुरुषार्थ या परा-, पराक्रम डमाडोल न हो। दूसरा प्रश्न, सुलोचना की नई फिल्म सिनेमा हॉल में आने पर अमरुद्दीन क्या करता था? उत्तर, सुलोचना की नई फिल्म सिनेमा हॉल में आने पर अमरुद्दीन अमीरुद्दीन अपनी कमाई जो बालाजी मंदिर पर रोज सहनाई बजाने से उसे मिलती थी, उसे लेकर फ़िल्म देखने चला जाता था। लहना सिंह ने तीनों गोले बीन कर खंदक के बाहर फेंके और साहब के साथ क्या किया? उत्तर। लहना सिंह ने तीनों गोले बीन कर खंदक के बाहर फेंके और साहब को घसीट कर सिगड़ी के पास लिटाया। साहब के जेबों की तलाशी ली, तीन चार लिफाफे और एक डायरी निकालकर उन्हें अपनी जेब में डाल दिया। घ। रंगैया को मास्टर साहब की कौन सी बातें अमृत सी लगी? उत्तर। जब मास्टर साहब ने कहा, अच्छी बात है, अब तुम जाओ, रमन तुम्हारा बच्चा नहीं, मैं उसे अपना बच्चा समझता हूँ, तुम उसकी चिंता न करो, उसका सारा भार मुझ पर छोड़ दो। रंगैया का, रंगैया को ये उपरोक्त बातें अमृत सी लगी। प्रश्न, भैरव पांडे बैसाखी के सहारे बखरी के दरवाजे पर खड़े क्या देख रहे थे? उत्तर, भैरव पांडे बखरी के बैसाखी के सहारे अपनी बखरी के दरवाजे में खड़े बाढ़ के पानी का ज़ोर देख रहे थे। अपार जल में बहते हुए सांप, बिच्छू चले आ रहे थे इत्यादि। द्वंद्व समास की परिभाषा लिखिए। उत्तर, जिस समस्त पद में दोनों पद प्रधान होते हैं और दो या दो से अधिक शब्द और अथवा एवं शब्द की विलुप्ति के साथ जुड़े रहते हैं, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे राम श्याम, राम और श्याम, राधा कृष्ण, राधा और कृष्ण आदि।
प्रश्न नंबर तीन। निम्न प्रश्नों के उत्तर अनाधिक पचास शब्दों में लिखिए। प्रलय की निस्तब्धता से सृष्टि का नवगान फिर फिर इस कथन का आशय स्पष्ट कीजिए। उत्तर। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य संचयन के नीड़ का निर्माण फिर फिर नामक कविता से लिया गया है। इसके कवि हरिवंश राय बच्चन जी हैं। इस पद्यांश में कविवर बच्चन जी पक्षी के माध्यम से मनुष्य को हर वक्त नवनिर्माण में जुटे रहने की सलाह दी है, क्योंकि हर प्रलय के पश्चात नई सृष्टि की रचना अवश्य ही होती है। बच्चन जी मानव मात्र को प्रेरित करते हुए कहते हैं कि नाश के दुख से कभी भी निर्माण का सुख दबता नहीं है, बल्कि प्रलय के महाविनाश के पश्चात छाए सुनेपन से ही नवनिर्माण का नया गीत बारंबार फूट पड़ता है। अतः हे मनुष्य, पक्षी की तरह ही जब तक जीवित तथा स्वस्थ हैं, अपनी उड़ान अर्थात अग्रसर होना जारी रखनी चाहिए। प्रश्न दूसरा नंबर, चरण पताल शीस असमाना, सो ठाकुर कैसे संपटि समाना, इस अंश का अर्थ स्पष्ट कीजिए। उत्तर, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य संचयन के रैदास के पद शीर्षक से अवतरित है। इसके रचनाकार भक्त कवि रैदास जी हैं। इस पद्यांश में ईश्वर की व्यापकता, विराटता एवं जीव की सूक्ष्मता की ओर संकेत किया गया है। ईश्वर सर्वव्यापक है, अतः उन्हें किसी भी सीमा में रखा नहीं जा सकता है। ईश्वर तो हवा की तरह ही सर्वव्यापक है। उनका पद पाताल को एवं शीश आसमान को छूता है। वह विराट ईश्वर सिर्फ़ मनुष्य की सूक्ष्मता में कैसे समा सकते हैं? खंड खा। ठीक है बिटिया, आगे से नहीं पहनेंगे। वक्ता और श्रोता का उल्लेख करते हुए संदर्भ स्पष्ट कीजिए।
ठीक है, बिटिया आगे से नहीं पहनेंगे। इसका वक्ता बिस्मिल्लाह खां है और श्रोता उनकी एक शिष्या है। प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक साहित्य संचयन के नौबत खाने में इबादत शीर्षक निबंध से ली गई है। इसके निबंधकार यतीन्द्र मिश्र जी हैं। बिस्मिल्लाह खां की एक शिष्या ने जब उनकी फटी तहमत पर इशारा करते हुए कहा था कि बाबा, आप यह क्या करते हैं? इतनी प्रतिष्ठा है आपकी। अब तो आपको भारत रत्न भी मिल चुका है। यह फटी तहमद ना पहना करें अच्छा नहीं लगता। जब भी कोई आता है, आप इसी फटी तहमद में सबसे मिलते हैं। खां साहब मुस्कुराए। इसी के प्रतिक्रिया स्वरूप प्यार से यह मार्मिक बात कही। ठीक है बिटिया, अगर तुम्हें यह ठीक नहीं लगता है तो मैं इसे नहीं पहनूँगा। पर इतना बताए देते हैं कि मालिक मुझे फटी आवाज़, फटा सुर न दे। लुंगी तो आज फटी है, कल उसकी सिलाई हो जाएगी। पर एक बार आवाज़ फटी या गई तो वह वापस नहीं आएगी। इन पंक्तियों में बिस्मिल्लाह खां की महानता के लक्षण दिखाई देते हैं। उनके अनुसार गुण का ही आदर होता है, रूप का नहीं। खंड खा दूसरा प्रश्न, उनके जलने के बजाय उसका स्वयं जलकर राख होना बेहतर है। इस अंश का भाव स्पष्ट कीजिए। प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक साहित्य संचयन के चप्पल शीर्षक कहानी से ली गई है। इसके कहानीकार काउटूरी वेंकट नारायण राव जी हैं। प्रस्तुत पंक्तियों में रंगैया की सहजता एवं उसकी कृतज्ञता बोध का वर्णन हुआ है। यहाँ रंगैया का अपने पुत्र रमण के गुरु मास्टर साहब के प्रति भक्ति का बेमिसाल उदाहरण है।
रंगैया अपने जीवन में सब कुछ सह लिया, पर अपने विश्वास को टूटने नहीं दिया। रंगैया को अपने झोपड़ी के जलने की उतनी चिंता नहीं होती जितनी रमण के गुरु साहब के चप्पलों की, जिसके कारण वह भयंकर आग की लपटों में कूद पड़ता है और मास्टर साहब के चप्पलों को अपने पेट के नीचे छिपाकर उन पर औधे मुँह लेट जाता है, जिसके कारण रंगैया जल गया। परंतु मास्टर साहब के दोनों चप्पल पॉलिश किए हुए ज्यों के त्यों चमक रहे थे और वे दोनों उसके पेट के नीचे मिले। इससे स्पष्ट है कि मास्टर साहब के चप्पलों के जलने के बजाय रंगैया का स्वयं जलकर राख होना उन्हें बेहतर लगा। इस तरह मानवीय मूल्यों एवं संवेदना को प्रकट करने वाली चप्पल कहानी मन को छू लेती है। जय माँ सरस्वती, जय।